अक्सर हम देखते हैं कि एवर्देंसी में पेशेंट आते हैं काडियक अरेस्ट लेकर और पहले से पता चलता है कि उन्हें हाट कीव डायबेटीज था और चलने में दिक्कत थी सांस पूलता था तो ऐसे लोगों के लिए संदेश है कि आपको जैसे आप डायबेटिक हैं या फिर नौर्बल लोग भी किसी को भी अगर दो फ्लोर सीडी चलने में सांस पूलता है एक फ्लोर के बाद अगर बोलते हैं कि नौर्बल आदमी के तुलना में अगर उनको सांस पूलता है या फिर फिर आपको उठकर बैठना परता है पसीना आता है तो ऐसे लोगों को यह समझना चाहिए कि मुझे हाट की बीमारी है और इमिडेटली उसके लिए ECG या फिर आगे जो भी जांच है वो करवाकर यह करना चाहिए कि हाट में ब्लॉकेज हो सकता है और अगर ब्लॉकेज है तो उसके लिए ECG जाच बिल्कुल करवाना चाहिए क्योंकि कई लोगों को यह टड़ लगता है कि ECG नहीं करवाएंगे चलने पिरने पड़ी आइक जरसन करने पर कई बार घर में औरतें जारू लगाती है तो उसमें हाफ जाती है तो ऐसे सारी लोगों को जरूर अपने कार्डियक प्रोफाइल की सारी चांच करवानी चाहिए ताकि कार्डियक अधिस से बचा जा सेबिए